Hello friends, let's crack SSC and railway exams में आपका स्वागत है। आज के इस लेक्चर में हम देखने वाले हैं विश्व की नदियों को। तो इसका दूसरा लेक्चर है, पहला पार्ट हम पहले ही अपलोड कर चुके हैं, जो पूरे विश्व में प्रमुख नदियां बची हुई हैं, आज हम इस लेक्चर में कंप्लीट कर लेंगे। तो ये जो ऊपर टॉपिक है ये हमने कंप्लीट कर लिए हैं, हम पहुंच गए हैं विश्व की नदियों पर। जो भी World Geography से संबंधित जो टॉपिक बचे हुए हैं उनको भी हम धीरे धीरे कंप्लीट कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस प्रकार से मैप के द्वारा हम बची हुई नदियों को कंप्लीट कर लेंगे और लास्ट में हम एक टेस्ट लगाएंगे। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक पूरा देखना है, उस टेस्ट के द्वारा आपको पता चल जाएगा किस प्रकार के क्वेश्चन exam में पूछे जाते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों, यदि आपने हमारा Telegram Channel ज्वाइन नहीं किया है तो इसको ज्वाइन करने के लिए टेलीग्राम ऐप पर जाकर एसएससी इनग्रेव नाम से चैनल को सर्च करके उसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको चैनल का लिंक मिल जाएगा, वहां से भी आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। हमारे Telegram Channel पर आपको सभी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ के लिंक और जो भी वीडियो से रिलेटेड जानकारी होगी वो आपको वहाँ पर मिलती रहेगी। यहाँ पर आपको Unacademy पर काफ़ी सारे बेनिफिट्स मिल जाते हैं, जैसे कि डेली लाइव क्लास हुआ, इसमें आप जो भी top Educator हैं उनके साथ डिस्कशन करके अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। इसके अलावा लाइव टेस्ट हुआ, इसमें आप अपनी परफॉर्मेंस का एनालिसिस कर सकते हैं, किस प्रकार की आपकी तैयारी हो गई है आपको पता चलता रहेगा। इसके अलावा जिस भी exam के कोर्स को आप खरीदना चाहते हैं उस exam का कंप्लीट कोर्स आपको उसी के सिलेबस के हिसाब से मिल जाएगा अनलिमिटेड एक्सेस के साथ। मतलब ऐसा नहीं है कि कोई भी टॉपिक आप एक ही बार देख सकते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। जैसे कि मैं तो कोई टॉपिक है आप उसको कई बार देख सकते हैं, उस कोर्स से संबंधित सभी का लेक्चर आप देख सकते हैं। इस प्रकार से आपका कोई भी टॉपिक अच्छे से क्लियर हो जाएगा। और अभी तक यदि आपने Unacademy Learning App download नहीं किया है तो उसको डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद जिस भी exam के कोर्स को आप खरीदना चाहते हैं खरीद सकते हैं। जैसे कि यदि आपको एसएससी का कोर्स खरीदना है तो एसएससी के कोर्स के लिए बारह मंथ की फ़ीस होगी आपके लिए छः हज़ार रुपये। और यदि आप इसमें मेरा S H M code use करते हो तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा और उसके बाद आपकी फ़ीस हो जाएगी पाँच हज़ार चार सौ रुपये। ठीक है, टेन परसेंट का डिस्काउंट के बाद आपकी फ़ीस हो जाएगी पाँच हज़ार चार सौ रुपये। और यदि आपका टारगेट लंबा है, चौबीस मंथ का टारगेट है, तो उसके लिए आपकी फ़ीस होगी सात हज़ार दो सौ रुपये। इसमें भी यदि आप मेरा S H M code use करते हैं तो S H M code use करने के बाद आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा, तो दो साल की आपकी फ़ीस हो जाएगी छः हज़ार चार सौ अस्सी रुपये, दो सौ सत्तर रुपये पर मंथ केवल। ठीक है, तो इस तरीके से आप मेरा S H M code use करने के बाद टेन परसेंट का डिस्काउंट प्राप्त कर सकते हैं किसी भी कोर्स को खरीदते हुए। तो चलिए आते हैं अपने टॉपिक पर। देखिए, ये है पूरे विश्व का मैप और इसमें हमें देखना है पूरे विश्व में प्रमुख नदियों को। तो दोस्तों, ये तो आपको पता ही चल गया है कि पहला लेक्चर हम नदियों का अपलोड कर चुके हैं, ये इसका दूसरा लेक्चर है। तो देखिए, पहले लेक्चर से जो नदियां बची थीं वो मैं आपको बता देता हूं, जो आज हमें इस लेक्चर में कंप्लीट करनी है। देखिए, यह है यूरोप, यहाँ पर यूरोप की नदियाँ बची थी और यहाँ पर आप देख सकते हैं यह है उत्तरी अमेरिका, यहाँ की नदियाँ बची थी, और यह है नीचे दक्षिण अमेरिका, यहाँ की नदियाँ बची थी। तो यहाँ की नदियाँ आज हमें इस लेक्चर में कंप्लीट करना है और लास्ट में हम एक टेस्ट लगाएंगे, उसमें मैंने नदियों से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर लिए हैं, जिससे कि हमें अंदाज़ा हो जाएगा किस प्रकार के क्वेश्चन exam में पूछे जाते हैं। तो देखिए, चलिए हम स्टार्ट करते हैं यहाँ से, यूरोप से। यूरोप की प्रमुख नदियों को हम पहले देखते हैं।
देखिए यह है यूरोप का मैप। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, यह है कैस्पियन सागर झील, पूरे विश्व में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ी झील है कैस्पियन सागर झील। तो कैस्पियन सागर झील में यहाँ की दो प्रमुख नदियाँ गिरती हैं, एक का नाम है वोल्गा और दूसरी है यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ऊपर यूराल नदी। तो यूराल नदी तो देखिए यूराल पर्वत से निकलती है और यूराल पर्वत है यहाँ पर आप देख सकते हैं ये यूराल पर्वत है। यूराल पर्वत के इधर है एशिया और इधर है यूरोप। तो ये यूराल पर्वत एशिया और यूरोप की प्राकृतिक सीमा भी बनाता है और यहीं पर आप देख सकते हैं यह है यूराल नदी। तो ये जो यूराल नदी है ये भी एशिया और यूरोप की प्राकृतिक सीमा बनाती है और यहाँ पर यूराल नदी कैस्पियन सागर में आकर गिर जाती है। तो यूराल नदी के बारे में हमें बस यही याद रखना है कि ये कैस्पियन सागर में गिरने वाली एक नदी है और ये एशिया और यूरोप की प्राकृतिक सीमा भी बनाती है। इसके अलावा देखिए वोल्गा नदी है, ये यूरोप की सबसे लंबी नदी है वोल्गा नदी, आप देख सकते हैं ये वोल्गा नदी यूरोप की सबसे लंबी नदी है। तो ये भी कैस्पियन सागर में आकर गिरती है। तो हमने यहाँ पर देखा कैस्पियन सागर में गिरने वाली दो नदियों को, वोल्गा नदी और यूराल नदी। ठीक है, अब अब हम देखते हैं, देखिए यहाँ पर यह है काला सागर या ब्लैक सी। ठीक है, तो ब्लैक सी में आकर गिरने वाली दो प्रमुख नदियाँ हैं जिनके बारे में हमें देखना है। तो पहले तो देखिए यह है नीपर नदी यहाँ पर और दूसरी है यहाँ पर डेन्यूब नदी। तो डेन्यूब नदी एक ऐसी नदी है जो पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा देशों से होकर गुजरती है। ये दस देशों से होकर गुजरती है डेन्यूब नदी। तो इसके बारे में अभी हम थोड़ा डिटेल में देखेंगे। पहले हम नीपर नदी के बारे में देख लेते हैं। तो नीपर नदी पर यूक्रेन की राजधानी कीव स्थित है। यहाँ देख सकते हैं आप, ये यूक्रेन की राजधानी कीव नीपर नदी पर ही स्थित है। तो नीपर नदी के बारे में हमें बस इतना ही देखना है। और ये यहाँ पर देखिए रूस में यहाँ से निकलती है ये, ज़्यादा डिटेल में हमें नहीं जाना है। तो यूक्रेन की राजधानी कीव नीपर नदी पर स्थित है और नीपर नदी यहाँ पर अपना मुहाना बनाती है ब्लैक सी या काला सागर में। तो काला सागर में गिरने वाली दो नदियाँ हैं, नीपर नदी और डैन्यूब नदी। अब हम देखते हैं डैन्यूब नदी के बारे में। देखिए डैन्यूब नदी से संबंधित क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है क्योंकि ये सबसे ज़्यादा देशों से होकर गुजरती है पूरे विश्व में। ये दस देशों से होकर गुजरती है, ये तो मैंने आपको बता ही दिया है। तो देखिए ये निकलती कहाँ से है, यहाँ देख सकते हैं आप, ये है जर्मनी। तो जर्मनी में, जर्मनी से ये निकलती है और इसके बाद निकलने के बाद ये ऑस्ट्रिया में प्रवेश करती है। ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना इसी नदी पर स्थित है, इसी नदी के किनारे पर स्थित है वियना, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर। देखिए डैन्यूब नदी पर चार देशों की राजधानी स्थित है और चारों देशों की राजधानी यहाँ देख सकते हैं आप, इस वाले वी से या फिर इस बी से स्टार्ट है। ये आपको याद रखना है, इसको आप ट्रिक समझ सकते हैं एक, कि जो डैन्यूब नदी पर राजधानियाँ हैं वो सभी बी से स्टार्ट होती हैं, इस वाले बी से या फिर इस वाले बी से। तो यहाँ देख सकते हैं आप, देखिए ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना इसी पर स्थित है। इसके बाद स्लोवाकिया की राजधानी ब्रातिस्लावा इसी पर स्थित है। इसके बाद हंगरी की राजधानी बुडापेस्ट, यहाँ देख सकते हैं आप ये बुडापेस्ट, ये भी इसी नदी के किनारे पर स्थित है। इसके बाद आ जाते हैं हम नीचे, यहाँ पर देखिए ये सर्बिया में प्रवेश करती है। सर्बिया की राजधानी बेलग्रेड इसी नदी के किनारे पर स्थित है।
इसके बाद देखिए ये यहाँ पर आकर काला सागर में या ब्लैक सी में आकर अपना मुहाना बनाती है। तो डैन्यूब नदी के बारे में ये आपको याद रखना है, जितनी फैक्ट मैंने आपको बताए हैं। तो यहाँ पर हमने देखा काला सागर में आकर गिरने वाली दो नदियों को, नीपर नदी को और यहाँ पर डैन्यूब नदी को। तो चार नदियों को हमने देख लिया है। देखिए दोबारा बता देता हूँ मैं, कैस्पियन सागर में दो नदियाँ गिर रही थीं, वोल्गा नदी और यूराल नदी। तो वोल्गा नदी जिनमें कि यूरोप की सबसे लंबी नदी है और यूरोप की दूसरी सबसे लंबी नदी डैन्यूब नदी है। डैन्यूब नदी के बारे में हमने अभी बात कर ली है, डैन्यूब नदी और यहाँ पर नीपर नदी दोनों काला सागर में आकर गिर जाती हैं। इसके बाद देखिए यूरोप की आगे वाली दूसरी नदी देखते हैं। यहाँ देखिए यह है बिस्तुला नदी, पोलैंड की एक प्रमुख नदी है बिस्तुला नदी। तो पोलैंड की राजधानी वार्सा, यहाँ देख सकते हैं आप, ये पोलैंड की राजधानी वार्सा बिस्तुला नदी पर ही स्थित है, इसलिए हमें इसके बारे में याद करना है कि पोलैंड की एक प्रमुख नदी है बिस्तुला, इस नदी के किनारे पर ही पोलैंड की राजधानी वार्सा स्थित है। अब हम देखते हैं आगे, और यहाँ की ओर ज़्यादा नदियों को नहीं देखना है। देखिए यह है जर्मनी, जर्मनी की राजधानी है बर्लिन, यहाँ देख सकते हैं आप, यह है बर्लिन। तो जर्मनी की राजधानी बर्लिन एल्ब नदी की एक सहायक नदी है यहाँ पर, जिसका नाम है स्प्री। ठीक है, एल्ब नदी की एक सहायक नदी स्प्री है, स्प्री नदी पर ही स्थित है जर्मनी की राजधानी बर्लिन। तो यहाँ पर आकर ये अपना मुहाना बनाती है नॉर्थ सी में आकर यहाँ पर। ठीक है, तो जर्मनी की राजधानी बर्लिन स्प्री नदी के किनारे पर स्थित है और स्प्री नदी एल्ब नदी के एक सहायक नदी है। तो यहाँ पर हमने देख लिया, देखिए डेन्यूब नदी के बारे में तो हमने देख ही लिया था। यहाँ पर एक प्रमुख नदी और है जहाँ से डेन्यूब नदी निकलती है, उसी के पास से यहाँ से एक नदी निकलती है जिसका नाम है राइन नदी। यहाँ लिख रहा है देखिए ये राइन, तो ये राइन नदी है, ये यहाँ से निकलती हुई है, इन दोनों की सीमा बनाती हुई ये इधर चली जाती है। ठीक है, तो राइन नदी के बारे में हमें ये याद रखना है कि ये भ्रंश घाटी से होकर जाती है, ये भ्रंश घाटी से होकर जाती है, ये हमें याद रखना है, वो राइन नदी है। ठीक है, तो राइन नदी के मुहाने पर यहाँ पर यहाँ पर आप देख सकते हैं राइन नदी बाद में नीदरलैंड में प्रवेश करती है और नीदरलैंड में इसी के मुहाने पर यहाँ पर एक बंदरगाह है जिसका नाम है रोटरडम बंदरगाह। ठीक है, रोटरडम मैं लिख देता हूँ, ये रोटरडम बंदरगाह है, नीदरलैंड का एक प्रमुख बंदरगाह है जो इसी नदी के किनारे पर स्थित है, इसी नदी के मुहाने पर स्थित है। ठीक है, नीदरलैंड की राजधानी तो आपको पता ही है, एम्स्टर्डम है। अब देखते हैं हम आगे, देखिए यह है फ्रांस, फ्रांस की राजधानी है पेरिस। तो फ्रांस की राजधानी पेरिस सीन नदी के किनारे पर स्थित है। यहाँ पर देख सकते हैं आप, ये सीन नदी और इसी नदी के किनारे पर ही यहाँ पर यह है पेरिस, फ्रांस की राजधानी पेरिस। पेरिस में यूनेस्को का मुख्यालय भी है। तो फ्रांस की राजधानी पेरिस सीन नदी के किनारे पर स्थित है, ये हमने देख लिया है। देखिए इसके अलावा हम देखते हैं यहाँ पर यह है इटली। इटली की राजधानी रोम टाइबर नदी के किनारे पर स्थित है। यहाँ पर एक छोटी सी टाइबर नदी है, टाइबर नदी के किनारे पर स्थित है इटली की राजधानी रोम। यहाँ मैं लिख देता हूँ टाइबर, ठीक है, ये है टाइबर नदी। तो टाइबर नदी के किनारे पर ही स्थित है इटली की राजधानी रोम। अब देखिए इटली में एक नदी और है, वो यहाँ पर प्रवाहित होती है, लगभग यहाँ से यहाँ आकर गिर जाती है। इटली की एक प्रमुख नदी है जिसका नाम है पो। इसके बारे में हमें क्यों याद करना है, क्योंकि देखिए इस पो नदी को इटली की गंगा कहते हैं। ये इटली की गंगा है, मैं लिख देता हूँ इटली की, इस नदी को इटली की गंगा कहते हैं, इसलिए इसके बारे में हमें याद रखना है कि ये इटली की एक प्रमुख नदी है पो। पो नदी को इटली की गंगा कहते हैं। इसके बाद हम देखते हैं, देखिए और ज़्यादा नदियों को हमें यहाँ नहीं देखना है। अब हम आ जाते हैं यहाँ पर ऊपर। देखिए यह है यूनाइटेड किंगडम। तो ब्रिटेन की राजधानी आपको पता ही है लंदन है। यहाँ पर आप देख सकते हैं लंदन। तो लंदन एक नदी पर स्थित है, उसका नाम है, यहाँ पर ये नदी है जिसका नाम है टेम्स। तो टेम्स नदी के किनारे पर ही स्थित है इंग्लैंड की राजधानी लंदन। ये लंदन टेम्स नदी के किनारे पर स्थित है, टेम्स ऐसे लिखा जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर हमने प्रमुख नदियों को देख लिया है। देखिए ये है उत्तरी अमेरिका और यहाँ पर नीचे है दक्षिणी अमेरिका। तो हमें पहले उत्तरी अमेरिका की प्रमुख नदियों को देखना है। तो इसमें भी हम स्टार्ट करते हैं यहाँ से। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एक यूएसए में एक नदी है जिसका नाम है कोलोराडो नदी। यहाँ देख सकते हैं आप ये, यह है कोलोराडो नदी। तो कोलोराडो जो नदी है ये यहाँ पर है रॉकी पर्वत, ये पूरी रॉकी श्रृंखला है, ये रॉकी पर्वत से ही निकलती है यहाँ से ये कोलोराडो नदी। तो ये हमने देख लिया। देखिए इसको मिटा देता हूँ मैं अब। तो यहाँ रॉकी पर्वत से निकल रही थी ये कोलोराडो नदी। तो कोलोराडो नदी के बारे में हमें कुछ इंपॉर्टेंट बातें याद रखनी है कि पहले तो देखिए यहाँ पर कोलोराडो नदी पर लगभग यहाँ पर ग्रांड कैनियन है। और ग्रांड कैनियन किसको कहते हैं मैं ये बता देता हूँ पहले आपको। देखिए जब कोई नदी किसी पहाड़ या चट्टान को काटती है तो वो एक गहरी खाई बना देती है, इस प्रकार से खाई बना देती है मिट्टी को काट काट कर, तो इसको हम कहते हैं गॉर्ज। ठीक है, इसको हम गॉर्ज कहते हैं। इसी के ही बृहद रूप को हम कहते हैं ग्रांड कैनियन। ठीक है, इस प्रकार से बी आकार की घाटी बनाती है जब कोई नदी, तो इसको हम ग्रांड कैनियन कहते हैं। तो हम कह सकते हैं कि गॉर्ज का ही बृहद रूप होता है ग्रांड कैनियन। तो इस नदी पर यहाँ पर ग्रांड कैनियन स्थित है, ये हमें याद रखना है। और यहीं पर देखिए आगे जाकर यहाँ पर, यहाँ पर एक बांध स्थित है जिसका नाम है हूवर या बोल्डर बांध, ठीक है। यहाँ पर हूवर या बोल्डर बांध इसी पर स्थित है। और ये जो झील बन रही है आप देख सकते हैं, ये जो झील है इस झील का नाम है लेक मीड। लेक मीड मतलब ये मीड नाम की एक झील है। तो ये हमें कोलोराडो नदी के बारे में याद रखना है। यहाँ पर है ये कैलिफोर्निया की खाड़ी, तो यहाँ पर आकर ये कैलिफोर्निया की खाड़ी में अपना मुहाना बनाती है। तो कोलोराडो नदी के बारे में हमने देखा कि यहाँ से ये रॉकी पर्वत श्रृंखला से निकल रही थी। निकलने के बाद यहीं इसी नदी पर यहाँ पर स्थित है ग्रांड कैनियन और इसी नदी पर स्थित लेक मीड है और एक हूवर या बोल्डर बांध है इसी नदी पर। तो इसी नदी से संबंधित हैं ये सब चीज़ें। तो इसके बाद हम देखते हैं रियो ग्रांडे नदी के बारे में। देखिए ये है रियो ग्रांडे नदी। तो इस रियो ग्रांडे नदी के बारे में हमें एक ही बात याद रखनी है कि ये यूएसए और मैक्सिको के बीच प्राकृतिक सीमा बनाती है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये प्राकृतिक सीमा बना रही है इन दोनों के बीच में। तो इसके बारे में यही प्रमुख बात हमें याद रखनी है कि ये यूएसए और मैक्सिको की प्राकृतिक सीमा बनाती है। इसके बाद देखिए हम देखते हैं यहाँ पर मिसिसिपी नदी को। ये यहाँ की एक प्रमुख नदी है। मिसिसिपी नदी का अपवाह क्षेत्र यूएसए का सबसे बड़ा अपवाह क्षेत्र है नदियों में। तो इसके बारे में हमें थोड़ा सा देखना है। देखिए आ जाते हैं हम ऊपर, यहाँ पर यहाँ से निकलती है मिसिसिपी नदी। यहाँ पर एक झील है जिसका नाम है इटास्का झील। यहाँ पर इटास्का नाम की एक झील है। तो इटास्का झील से ही ये निकलती है मिसिसिपी नदी। निकलने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर यह है एक नगर सेंट लुइस। तो सेंट लुइस में एक इसकी प्रमुख सहायक नदी जिसका नाम है मिसौरी, यहाँ पर देख सकते हैं आप नाम। तो मिसौरी नाम की एक नदी सेंट लुइस में आकर मिसिसिपी नदी से आकर मिल जाती है और इसके बाद आगे जाकर ये अपना मैक्सिको की खाड़ी में अपना मुहाना बनाती है। जहाँ पर ये अपना मुहाना बनाती है न्यू ऑरलियंस बंदरगाह स्थित है इसी नदी के किनारे पर स्थित यहाँ पर। ये आप देख सकते हैं ये यहाँ का एक प्रसिद्ध बंदरगाह है न्यू ऑरलियंस। तो यहीं पर ये अपना एक डेल्टा बनाती है जो कि देखिए पक्षी के पंजे के आकार का डेल्टा बनाती है मिसिसिपी नदी। इस बात को भी आपको याद रखना है, पक्षी के आकार का डेल्टा कौन सी नदी बनाती है, मिसिसिपी नदी। एक बार पीसीएस के एग्जाम में भी पूछा था ये। यहाँ पर ये इस तरीके का डेल्टा बनाती है पक्षी के आकार का, पक्षी के पंजे के आकार का डेल्टा बनाती है। तो इसके बारे में ये बातें हमको याद रखनी है। इसी के मुहाने पर न्यू ऑरलियंस बंदरगाह स्थित है और यहाँ पर सेंट लुइस है, आप देख सकते हैं जहाँ पर ये दोनों नदियाँ पर आपस में आकर मिलती हैं, यहाँ पर सेंट लुइस है। तो इस नदी के बारे में हमने देख लिया है। अब हम देखते हैं देखिए यहाँ पर आगे यूएसए की राजधानी है वॉशिंगटन डीसी। यहाँ पर ये तो ये वॉशिंगटन डीसी यूएसए की राजधानी है। ये एक नदी के किनारे पर स्थित है जिस नदी का नाम है पोटोमैक। ये जो नदी है ये पोटोमैक नदी है।
ठीक है, इस प्रकार से आप नाम याद रख सकते हैं कि वॉशिंगटन डीसी जो है वो पोटोमैक नदी के किनारे पर स्थित है। ठीक है, इसी के ऊपर है न्यूयॉर्क, एक फेमस नगर है न्यूयॉर्क। तो ये जिस नदी के किनारे पर स्थित है वो है हडसन नदी। ठीक है, तो न्यूयॉर्क हडसन नदी के किनारे पर स्थित है, ये हडसन है, हडसन नदी के किनारे पर स्थित है न्यूयॉर्क। और वॉशिंगटन डीसी जो है वो पोटोमैक नदी के किनारे पर स्थित है। तो यहाँ पर हमने इन नदियों को देख लिया है। देखिए यहाँ पर एक प्रमुख नदी और है जिसका नाम है सेंट लॉरेंस। ये जो नदी है देखिए यहाँ आप देख सकते हैं यह ओंटारियो झील, यहाँ पर ये ओंटारियो झील है, इसी झील से एक नदी निकलती है यहाँ से, तो ये सेंट लॉरेंस नदी है। मैं इसका नाम लिख देता हूँ। ठीक है, ये है सेंट लॉरेंस नदी। तो ये नदी जब आगे जाती है कनाडा में, देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं एक प्रमुख नगर है मॉन्ट्रियल। तो कनाडा में एक प्रमुख नगर मॉन्ट्रियल है। तो ये क्यों फेमस है, देखिए क्यों इसके बारे में हमें जानना है, क्योंकि ये एक द्वीप बनाती है। ये सेंट लॉरेंस नदी एक द्वीप बनाती है, यहाँ पर एक द्वीप बनाती है, तो ये एक नदी द्वीप है मॉन्ट्रियल। तो हम कह सकते हैं देखिए एक नगर है प्रमुख, तो पूरे विश्व में सबसे बड़ा नदी द्वीपीय नगर है मॉन्ट्रियल। पूरे विश्व में सबसे बड़ा नदी द्वीपीय नगर मॉन्ट्रियल है, जो कौन सी नदी बनाती है, सेंट लॉरेंस। तो यहाँ आप जान सकते हैं एक बात और, अपने भारत में ब्रह्मपुत्र नदी है, तो ब्रह्मपुत्र नदी भी एक नदी द्वीप बनाती है जो पूरे विश्व में सबसे बड़ा नदी द्वीप है, लेकिन वहाँ पर कोई नगर नहीं है। अगर नगर की बात चलेगी तो वो है मॉन्ट्रियल। सबसे बड़ा नदी द्वीपीय नगर कौन सा है, मॉन्ट्रियल। और सबसे बड़ा नदी द्वीप कौन सा है, ब्रह्मपुत्र नदी पर माजुली द्वीप, जो कि अपने भारत में असम में स्थित है। ठीक है, तो ये सेंट लॉरेंस नदी यहाँ पर आकर अपना मुहाना बनाती है। ये एक खाड़ी है सेंट लॉरेंस की खाड़ी, इसका नाम भी सेंट लॉरेंस की खाड़ी है। ठीक है, तो ये हमने देख लिया है। अब हम देखते हैं दूसरी बची हुई नदियों को। आ जाते हैं हम दोबारा यूएसए के पश्चिम में। यहाँ पर देखिए एक नदी है जिसका नाम है कोलंबिया नदी। यह है कोलंबिया नदी। तो कोलंबिया नदी निकलती है कनाडा से। कनाडा से निकलने के बाद ये कनाडा में यहाँ से निकलती है। कनाडा से निकलने के बाद ये यूएसए में प्रवेश करती है। यूएसए में जब प्रवेश करने के बाद देखिए यहाँ पर लगभग यहाँ पर यहाँ पर एक बांध है जिसका नाम है ग्रांड कुली बांध। ठीक है, यहाँ पर ग्रांड कुली बांध है कोलंबिया नदी पर। इसके बाद इसी की एक सबसे बड़ी सहायक नदी है स्नैक नदी। ये एक स्नैक नाम की नदी है जो कोलंबिया नदी की सहायक नदी है। तो कोलंबिया नदी के बारे में हमें यही बातें याद रखनी थी। और इसी के मुहाने के पास में इसी नदी के किनारे पर यहाँ पर देख सकते हैं आप, ये यहाँ पर पोर्टलैंड स्थित है। पोर्टलैंड यहाँ का एक प्रमुख नगर है। तो पोर्टलैंड कोलंबिया नदी के किनारे पर ही स्थित है। नदियों के किनारे जो प्रमुख नगर हैं वो भी आपको याद रखना है। तो अब हम देखते हैं, देखिए ऊपर यहाँ पर एक नदी है फ्रेजर नदी।
तो फ्रेजर नदी के बारे में हमें एक बात याद रखनी है कि इस नदी के मुहाने पर, इस नदी के किनारे पर, मतलब यहाँ पर वैंकूवर बंदरगाह है। आप देख सकते हैं ये वैंकूवर यहाँ का एक प्रसिद्ध बंदरगाह इसी नदी के किनारे पर, हम कह सकते हैं इसके मुहाने पर स्थित है, फ्रेजर नदी के मुहाने पर। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए वैंकूवर आइलैंड भी है, ये भी आपको याद रखना है इसकी लोकेशन कहाँ पर है। इसके बाद हमें दो तीन नदियाँ और देखनी है उत्तरी अमेरिका में। अब हम आ जाते हैं ऊपर, देखिए यहाँ पर कनाडा की एक प्रमुख नदी है मैकेंजी नदी। इसके बारे में आपको याद रखना है। मैकेंजी नदी जो है ये निकलती कहाँ से है? देखिए यहाँ पर है ग्रेट स्लेव लेक, ये है ग्रेट स्लेव लेक, यहाँ से निकलती है ये और अपना मुहाना कहाँ बनाती है? बिफोर्ट सी में। यह है बिफोर्ट सी। तो मैकेंजी नदी याद रखनी है हमें यहाँ पर। मैकेंजी नदी निकलती है ग्रेट स्लेव लेक से और मुहाना कहाँ बनाती है? बिफोर्ट सी में। इसके बाद आ जाते हैं हम यहाँ पर, देखिए यहाँ की एक प्रमुख नदी है युकॉन नदी। यह है युकॉन नदी। तो युकॉन नदी अलास्का की एक प्रमुख नदी है। इसके बारे में हमें बस यही याद रखना है कि ये कहाँ अपना मुहाना बनाती है, कहाँ गिरती है। ये गिरती है बेरिंग सी में। यहाँ पर ये बेरिंग सी में गिरती है और अलास्का की एक प्रमुख नदी है ये युकॉन नदी। तो बेरिंग सी के ऊपर देखिए यहाँ पर बेरिंग सी और चुक्ची सी को जोड़ने वाली एक जलसंधि जो है उसका नाम भी बेरिंग जलसंधि है। जल संधि की वीडियो में मैं आपको बता चुका हूँ। बेरिंग स्ट्रेट है ये जो बेरिंग सी को और चुक्ची सी को जोड़ती है और अलग किसको करती है? पूरे एशिया को उत्तरी अमेरिका से अलग करने वाली जलसंधि बेरिंग जलसंधि है। तो यहाँ की हमने प्रमुख नदियों को देख लिया है। अब हम आ जाते हैं देखिए नीचे, ये है दक्षिण अमेरिका। तो दक्षिण अमेरिका की जो प्रमुख नदियाँ हैं उनको देखना है। दक्षिण अमेरिका की सबसे ज़्यादा प्रमुख नदी है अमेजन नदी। अमेजन नदी के बारे में हमें पहले देख लेना है। तो अमेजन नदी अपवाह क्षेत्र की दृष्टि से पूरे विश्व की सबसे बड़ी नदी है। अपवाह क्षेत्र की दृष्टि से पूरे विश्व की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? अमेजन नदी। यदि हम लंबाई की दृष्टि से भी देखें तो लंबाई की दृष्टि से भी इसका दूसरा नंबर आता है। ये दूसरे नंबर की सबसे लंबी नदी है पूरे विश्व की, और सबसे ज़्यादा लंबी पहले नंबर पर कौन सी आती है? नील नदी, जो कि अफ्रीका की एक प्रमुख नदी है। उसके बारे में हमने पहले पार्ट में देख लिया था। तो ये है अमेजन नदी। अमेजन नदी की एक प्रमुख नदी है, यहाँ देख सकते हैं आप ये मडीरा। ये किसकी प्रमुख नदी है? मडीरा। इसके बारे में याद रखना है। जिन बातों के बारे में याद रखना है, जिन चीज़ों के बारे में याद रखना है वो मैं आपको बताऊंगा। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो भी इंपॉर्टेंट है वो सभी फैक्ट्स मैं आपको बताऊंगा। तो ये है देखिए मडीरा, जो कि एक इसकी प्रमुख सहायक नदी है, सबसे लंबी सहायक नदी है ये इसकी मडीरा, अमेजन नदी की। इसके बाद देखिए यहाँ पर यहाँ पर एक प्रमुख नगर है जिसका नाम है मानोस। ये जो मानोस नगर है रबर केंद्र के रूप में प्रसिद्ध है। ठीक है, मानोस जो नगर है यहाँ पर इसी नदी के किनारे पर स्थित, वो रबर केंद्र के रूप में प्रसिद्ध है और इसकी एक सबसे बड़ी सहायक नदी मडीरा है। तो हमने इसके बारे में जितनी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे वो याद कर लिए हैं। देखिए इसके बाद हम देखते हैं यहाँ पर एक प्रमुख नदी है, ये हमें क्यों याद करनी है ये मैं आपको बताऊंगा। देखिए आपको पता होगा पूरे विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? एंजल जलप्रपात, जिसकी ऊंचाई कितनी है? 979 मीटर, लगभग एक किलोमीटर ऊंचा है ये जलप्रपात एंजल फॉल। नाम भी लिख देता हूँ एंजल फॉल। ठीक है, एंजल वाटरफॉल जो है पूरे विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है ओरिनोको नदी। तो ओरिनोको नदी की एक सहायक नदी लगभग यहाँ पर है, मैं यहाँ बता देता हूँ, देखिए डायग्राम में यहाँ पर है लगभग। तो इसी नदी पर लगभग हम कह सकते हैं यहाँ पर एंजल जलप्रपात है। और इस नदी का नाम मैं बता देता हूँ जिसका नाम है रियो कैरोनी नदी। ठीक है, ये रियो कैरोनी नदी है, इसी नदी पर स्थित है पूरे विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात एंजल जलप्रपात या एंजल वाटरफॉल, जिसकी ऊंचाई कितनी है? 979 मीटर, वही यहाँ पर स्थित है। ठीक है, तो वेनेजुएला की एक प्रमुख नदी है जिसका नाम है ओरिनोको नदी, इसी की एक प्रमुख सहायक नदी है रियो कैरोनी नदी। इसी नदी पर स्थित है पूरे विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात एंजल जलप्रपात, जो कि वेनेजुएला में स्थित है। अब हम देखते हैं, देखिए नीचे एक प्रमुख नदी और है, यहाँ पर आप देख सकते हैं यह है पराग्वे देश। पराग्वे देश में एक नदी है, पहले ये यहाँ से निकलती है देखिए ब्राज़ील से, जिसका नाम भी पराग्वे है, ये आप देख सकते हैं। तो पराग्वे नदी ब्राज़ील में निकलने के बाद यहाँ पर ये आप देख सकते हैं यहाँ पर ये पराग्वे और ब्राज़ील की प्राकृतिक सीमा बनाती है। इसके बाद ये पराग्वे में प्रवेश करने के बाद पराग्वे की राजधानी आसुनसियन इसी नदी के किनारे पर स्थित है। और फिर ये दोबारा यहाँ पर अर्जेंटीना और पराग्वे की सीमा बनाती है, प्राकृतिक सीमा बनाती है। और देखिए यहाँ पर यहाँ पर आकर इससे दूसरी नदी मिल जाती है जिसका नाम है पराना। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पराना नदी है, वो भी वहीं से निकल रही है ब्राज़ील से। तो ये पराना नदी है, ये भी इसकी एक प्राकृतिक सीमा बना रही है। तो फिर ये पराना नदी में आकर मिल जाती है पराग्वे नदी, और ये पराना नदी आगे अर्जेंटीना में प्रवेश करने के बाद यहाँ पर अपना मुहाना बनाती है। तो यहाँ पर देखिए इन नदी के बारे में हमें बस इतना ही याद रखना है। तो हमने लगभग सभी प्रमुख नदियों को देख लिया है। अब हम लगा लेते हैं एक छोटा सा टेस्ट।
तो देखिए ये वही टेस्ट है जो हमने पहले पार्ट में लगाया था। तो इसमें कुछ ऐसे क्वेश्चन थे जो दूसरे पार्ट को कंप्लीट करने के बाद होते। तो अब हम इन सभी क्वेश्चन को देख लेते हैं। इसमें वो क्वेश्चन भी हैं जो पहले पार्ट से लिए गए हैं, सभी क्वेश्चन हैं, मिक्स हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, अपवाह क्षेत्र की दृष्टि से जो विश्व की सबसे लंबी नदी है वह है। तो पूरे विश्व की सबसे लंबी अपवाह क्षेत्र की दृष्टि से कौन सी नदी थी? अभी मैंने आपको बताया, वो है अमेजन नदी, ठीक है। अमेजन नदी जो है अपवाह क्षेत्र की दृष्टि से सबसे लंबी या सबसे बड़ी नदी है। तो इसका आंसर ऑप्शन बी अमेजन बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अमेजन नदी की लंबाई जो है वो 6400 किलोमीटर है और यहाँ नील नदी की जो लंबाई है वो 6650 किलोमीटर है। तो नील नदी पूरे विश्व की सबसे लंबी नदी है। उसके बाद दूसरे नंबर पर आती है अमेजन नदी लंबाई की दृष्टि से, लेकिन अपवाह क्षेत्र की दृष्टि से सबसे बड़ी या लंबी नदी अमेजन नदी है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। देखिए यह दूसरा क्वेश्चन, नदियों में से कौन सी विषुवत रेखा को दो बार काटती है? तो विषुवत रेखा को दो बार काटने वाली नदी है जायरे या कांगो। ऑप्शन ए बिल्कुल ठीक है, पहले पार्ट में इसके बारे में डिटेल में बता चुका हूँ। आगे देखते हैं तीसरा क्वेश्चन, निम्नलिखित नदियों में से कौन सी सबसे लंबी है? तो सबसे लंबी नदी निम्नलिखित में से कौन सी है? देखिए सबसे लंबी पूरे विश्व की कौन सी है? नील नदी। दूसरे नंबर पर मैंने आपको बताया था अमेजन है, तो इसमें ऑप्शन ए बिल्कुल ठीक हो जाएगा क्योंकि नील इसमें ऑप्शन नहीं है, तो ऑप्शन ए अमेजन नदी है। आगे देखते हैं, दक्षिण अमेरिका की सबसे बड़ी नदी है, तो ये भी हमने अभी देखा, अमेजन नदी दक्षिण अमेरिका की सबसे बड़ी नदी है, ऑप्शन बी बिल्कुल ठीक हो जाएगा। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा देश नील नदी द्वारा अपवाहित नहीं होता है? तो ये हमने पहले पार्ट में ठीक से देखा था। तो इसमें ऑप्शन ए चाड नाम का देश एक ऐसा देश है जो नील नदी के अपवाह क्षेत्र में नहीं आता है। यहाँ पर चाड होगा, ये चाड नहीं होगा, ठीक है। अफ्रीका का एक देश है चाड जो नील नदी के अपवाह क्षेत्र में नहीं आता है। बाकी इथोपिया, सूडान, युगांडा ये आते हैं। आगे देखते हैं, नीली नील नदी निम्नलिखित में से किस झील से निकलती है? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी ताना झील से। इथोपिया की एक झील है ताना, वहीं से ही निकलती है ये नीली नील नदी। पहले पार्ट में मैं ठीक से डिस्कस कर चुका हूँ इन सभी बातों के बारे में। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, एशिया की निम्नलिखित में से कौन सी नदी दक्षिण को प्रवाहित होती है? तो दक्षिण को प्रवाहित होने वाली एशिया की कौन सी नदी है? देखिए आमूर नदी ये यहाँ वहाँ पर है रूस में, लीना नदी भी वहीं पर है, ओब नदी भी वहीं पर है, ये सब उत्तर की ओर प्रवाहित होती हैं। सालवीन नदी एक ऐसी नदी है जो दक्षिण की ओर प्रवाहित होती है। सालवीन नदी म्यांमार की एक प्रमुख नदी है। म्यांमार की एक प्रमुख नदी और भी है जिसका नाम है इरावती नदी। तो ऑप्शन डी बिल्कुल ठीक हो जाएगा इसका। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं, एशिया की सबसे लंबी नदी है, तो एशिया की सबसे लंबी नदी यांगसी नदी है। ये तीसरे नंबर की भी सबसे लंबी नदी है, इसकी लंबाई 6300 किलोमीटर है, ठीक है।
तो यांगसी नदी चाइना में है, ये एशिया की सबसे लंबी नदी है। आगे देखते हैं, सर और अमुदार्या नदियाँ गिरती हैं, तो ये कहाँ गिरती हैं? अरल सागर में। ऑप्शन डी बिल्कुल ठीक है, अरल सागर में गिरने वाली दो प्रमुख नदियाँ हैं, अमुदार्या और सिरदार्या। ठीक है, आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर दस, काला सागर में गिरने वाली नदियां हैं। तो काला सागर में गिरने वाली नदियां दो मैंने आपको बताई थी, नीपर और डैन्यूब नदी। ऑप्शन सी बिल्कुल ठीक है, नीपर और डैन्यूब नदी काला सागर में आकर गिरती हैं। इसके अलावा देखिए बोल्गा नदी यहाँ पर देख सकते हैं, डी में यूराल और बोल्गा ये दोनों कैस्पियन सागर में आकर गिरती हैं, हम देख चुके हैं ठीक से मैप में। क्वेश्चन नंबर एट, बोल्गा नदी कहाँ गिरती है? तो बोल्गा नदी कहाँ गिरती है? अभी मैंने आपको बताया है कैस्पियन सागर में गिरती है बोल्गा नदी और यूराल नदी। ऑप्शन बी बिल्कुल ठीक हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, निम्नलिखित में से कौन सी नदी भ्रंश घाटी से होकर बहती है? तो भ्रंश घाटी से होकर कौन सी नदी जा रही थी? मैंने आपको बताया था राइन नदी थी। ऑप्शन डी बिल्कुल ठीक हो जाएगा, राइन नदी। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी नदी एशिया से संबंधित नहीं है? तो एशिया से संबंधित निम्न में से कौन सी नदी नहीं है? यहाँ पर देखिए देख सकते हैं, यह है ऑप्शन सी नाइजर नदी। नाइजर नदी अफ्रीका की एक प्रमुख नदी है, तो ये अफ्रीका में है, तो इसका आंसर ऑप्शन सी बिल्कुल ठीक हो जाएगा, ये एशिया से संबंधित नहीं है। क्वेश्चन नंबर चौदह, अफ्रीका की कौन सी नदी मकर रेखा को दो बार काटती है? तो देखिए इस क्वेश्चन में पूछ लिया है मकर रेखा को दो बार काटने वाली कौन सी नदी है, तो इसका आंसर हो जाएगा लिम्पोपो नदी। मकर रेखा को लिम्पोपो नदी काटती है। पहले लेक्चर में मैंने आपको ठीक से बताया था। देखिए इसको हम कैसे याद करते हैं, एल सी एम, एल से लिम्पोपो नदी, नीचे मकर रेखा है उसको काटती है, और बीच में भूमध्य रेखा है तो सी से हो जाएगा देखिए कॉन्गो, जो कि भूमध्य रेखा को काटती है, और ऊपर है कर्क रेखा, तो कर्क रेखा को काटने वाली अपने भारत में ही एक नदी है जिसका नाम है माही नदी, एम से माही। तो यहाँ पर मकर रेखा को दो बार काटने वाली पूछा था, तो वो है लिम्पोपो नदी। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह, महाबेली गंगा एक नदी है, ये है श्रीलंका की एक नदी, ऑप्शन सी बिल्कुल ठीक हो जाएगा। आगे देखते हैं, एशिया की विशाल नदी मेकोंग निम्नलिखित देशों में से किसमें नहीं बहती है? तो यहाँ पर देखिए मेकोंग नदी चीन से तो निकलती ही है। पहला लेक्चर यदि आपने ठीक से देखा होगा तो आप इसका आंसर आसानी से लगा सकते हैं। ऑप्शन बी बिल्कुल ठीक है, मलेशिया में यह नदी प्रवाहित नहीं होती है। तो फ्रेंड्स ये थे इस टेस्ट के 16 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर। तो आज के इस लेक्चर में बस इतना ही। मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए थैंक यू दोस्तों। और यदि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिए, जिससे कि आने वाली सभी इंपॉर्टेंट वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक प्राप्त होते रहेंगे। और मैंने आपको कोर्स के बारे में बताया था, Unacademy पर आप कोई भी कोर्स खरीदते हैं तो आप मेरा S H A M code use करने के बाद टेन परसेंट का डिस्काउंट प्राप्त कर सकते हैं किसी भी कोर्स को खरीदते समय Unacademy पर। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.